अथ श्रीयोगवासिष्ठे उत्पत्तिप्रकरणे द्वितीयः सर्गः। श्रीवसिष्ठोवाच। इदमाकाशजाख्यानं शृणु श्रवणभूषणम्। उत्पत्त्याख्यं प्रकरणं येन राघव बुध्यसे। अस्ति ह्याकाशजो नाम द्विजः परमधार्मिकः। ध्यानैकनिष्ठः सततं प्रजानां च हिते रतः। स चिरं जीवति यदा तदा मृत्युरचिन्तयत्। सर्वाण्येव क्रमेणाह भूतान्यद्मि किलाक्षयः। एनमाकाशजं विप्रं न कस्माद् भक्षयाम्यहम्। अत्र मे कुण्ठिता शक्तिः खड्गधारा इवोपले। इति सञ्चिन्त्य तं हन्तु मगच्छत्तत्पुरं तदा। त्यजन्त्युद्यममुद्युक्ता न स्वकर्माणि केचन। ततस्तत्सदनं यावन्मृत्युः प्रविशति स्वयं। तावदेनं दहत्यग्निः कल्पान्तज्वलनोपमः। अग्निज्वाला महामालां विदार्यान्तर्गतो ह्यसौ। द्विजं दृष्ट्वा समादातुं हस्तेनैच्छत्प्रयत्नतः। न चाशकत्पुरो द्रष्टुमपि हस्तशतैर्द्विजम्। बलवानप्यवष्टब्धुं सङ्कल्पपुरुषं यथा। अथागत्य यमं मृत्युरपृच्छत् संशयच्छिदम्। किमिहत्यहं न शक्नोमि भोक्तुमाकाशजं विभो। यम उवाच। मृत्यो न किञ्चिच्छक्तस्त्वमेको मारयितुं बलात्। मारणीयस्य कर्माणि तत्कर्तॄणीति नेतरत्। तस्मादेतस्य विप्रस्य मारणीयस्य यत्नतः। कर्माण्यन्विष्य तेषां त्वं साहाय्येनैनमत्स्यसि। ततः स मृत्युबभ्राम तत्कर्मान्वेषणादृतः। मण्डलानि दिगन्तांश्च सरांसि सरितो दिशः। वनजङ्गलजालानि शैलानब्धितटानि च द्वीपान्तराण्यरण्यानि नगराणि पुराणि च। ग्रामाण्यखिलराष्ट्राणि देशान्तर्गहनानि च। एवं भूमण्डलं भ्रान्त्वा न कुतश्चित् स कानिचित्। तान्याकाशजकर्माणि लब्धवान् मृत्युरुद्यतः। बन्ध्यापुत्रमिव प्राज्ञः सङ्कल्पाद्रिमिवापरः। समपृच्छदथागत्य यमं सर्वार्थकोविदम्। परायणं हि प्रभवः सन्देहेष्वनुजीविनाम्। मृत्युरुवाच। आकाशजस्य कर्माणि क्व स्थितानि वद प्रभो। धर्मराजोऽथ सञ्चिन्त्य सुचिरं प्रोक्तवानिदम्। धर्मराज उवाच। आकाशजस्य कर्माणि मृत्यो सन्ति न कानिचित्। एष आकाशजो विप्रो जातः खादेव केवलात्। आकाशादेव यो जातः स व्योमैवामलं भवेत्। सहकारिणि नो सन्ति न कर्माण्यस्य कानिचित्। सम्बन्धः प्राक्तनेनास्य न मनागपि कर्मणा। अस्ति बन्ध्यासुतस्यैव तथा जाताकृतेरिव। कारणानामभावेन तस्मादाकाशमेव सः। नैतस्य पूर्वकर्मास्ति नभसीव महाद्रुमः। नैतदस्यावशं चित्तमभावात् पूर्वकर्मणाम्। अद्य तावदनेनाद्यं न किञ्चित् कर्म सञ्चितम्। एवमाकाशकोशात्मा विशदाकाशरूपिणी।
स्वकारणे स्थितो नित्यः कारणानि न कानिचित्। प्राक्तनानि न सन्त्यस्य कर्माण्यद्य करोति नो। किञ्चिदप्येवमेषोऽत्र विज्ञानाकाशमात्रकः। प्राणस्पन्दोऽस्य यत्कर्म लक्ष्यते चास्मदादिभिः। दृश्यतेऽस्माभिरेव तन्न त्वस्यास्त्यत्र कर्मधीः। संस्थिता भावयन्तीव चिद्रूपैव परात्पदात्। भिन्नमाकारमात्मीयं चित्स्तम्भे शालभञ्जिका। तथैव परमार्थात् स खात्मभूतः स्थितो द्विजः। यथा द्रवत्वं पयसि शून्यत्वं च यथाम्बरे। स्पन्दत्वं च यथा वायोस्तथैष परमे पदे। कर्माण्यद्यतनान्यस्य सञ्चितानि न सन्ति हि। न पूर्वाण्येष तेनेह न संसारवशं गतः। सहकारिकारणानामभावे यः प्रजायते। नासौ स्वकारणाद्भिन्नो भवतीत्यनुभूयते। कारणानामभावेन तस्मादेष स्वयंभवः। कर्ता न पूर्वं नाप्यद्य कथमाक्रम्यते वद। यदैष कल्पनां बुद्ध्या मतिनाम्नीं करिष्यति। पृथ्व्यादिमानयमहमिति यस्य च निश्चयः। स पार्थिवो भवत्याशु ग्रहीतुं स च शक्यते। पृथ्व्यादिकलनाभावादेष विप्रो न रूपवान्। दृढरज्ज्वेव गगनं ग्रहीतुं नैव युज्यते। मृत्युरुवाच। भगवञ्जायते शून्यात् कथं नाम वदेति मे। पृथिव्यादयः कथं सन्ति न सन्ति वद वा कथम्। यम उवाच। न कदाचन जातोऽसौ न च नास्ति कदाचन। द्विजः केवलविज्ञानाभामात्रा।
तत्तथा स्थितः। महाप्रलयसम्पत्तौ न किञ्चिदवशिष्यते। ब्रह्मास्ते शान्तमजर मनन्तात्मैव केवलम्। शून्यं नित्योदितं सूक्ष्मं निरुपाधिपरं स्थितं। तदा तदनुयेनास्य निकटेद्रिनिभं महः। संविन्मात्रस्वभावत्वात् देहोऽहमिति चेतते। काकतालीयवद्भ्रान्तमाकारं तेन पश्यति। स एष ब्राह्मणस्तस्मिन् सर्गादावम्बरोदरे। निर्विकल्पश्चिदाकाश रूपमास्थाय संस्थितः। नास्य देहो न कर्माणि न कर्तृत्वं न वासना। एष शुद्धचिदाकाशो विज्ञानघन आततः। प्राक्तनं वासनाजालं किञ्चिदस्य न विद्यते। केवलं व्योमरूपस्य भारूपस्येव तेजसः। वेदनामात्रसंशान्ता वीदृशोऽपि न दृश्यते। तस्माद्यथा चिदाकाशस्तथा तत्प्रतिपत्तयः। कुतः किलात्र पृथ्व्यादेः कीदृशः सम्भवः कथम्? एतदाक्रमणे मृत्यो तस्मान्मा यत्नवान् भव। ग्रहीतुं युज्यते व्योम न कदाचन केनचित्। श्रुत्वैतद्विस्मितो मृत्युर्जगाम निजमन्दिरम्। श्रीराम उवाच। ब्रह्मैष कथितो देवस्त्वया मे प्रपितामहः। स्वयम्भूरज एकात्मा विज्ञानात्मेति मे मतिः। श्रीवसिष्ठ उवाच। एवमेतन्मया राम ब्रह्मैष कथितस्तव। विवादमकरोन्मृत्युर्यमेनैतत्कृते पुरा। मन्वन्तरे सर्वभक्षो यदा मृत्युर्हरन् प्रजाः। बलमेत्यब्जजाक्रान्ता वारम्भमकरोत् स्वयम्।
तदैव धर्मराजेन यमेनाश्वनुशासितः। यदेव क्रियते नित्यं रतिस्तत्रैव जायते। ब्रह्मा किल पराकाशवपुराक्रम्यते कथम्। मनोमात्रं च सङ्कल्पः पृथ्व्यादिरहिताकृतिः। यश्चिद्व्योमचमत्कारः किलाकारानुभूतिमान्। स चिद्व्योमैव नो तस्य कारणत्वं न कार्यता। आकाशस्फुरदाकारः सङ्कल्पपुरुषो यथा। पृथ्व्यादिरहितो भाति स्वयम्भूर्भासते तथा। निर्मले व्योम्नि मुक्ताली सङ्कल्पस्वप्नयोः पुरम्। अपृथ्व्यादि यथा भाति स्वयम्भूर्भासते तथा। न दृश्यमस्ति न द्रष्टा परमात्मनि केवले। स्वयं चित्ता तथाप्येष स्वयम्भूरिति भासते। सङ्कल्पमात्रमेवैतन्मनो ब्रह्मेति कथ्यते। सङ्कल्पाकाशपुरुषो नास्य पृथ्व्यादि विद्यते। यथा चित्रकृदन्तस्था निर्देहा भाति पुत्रिका। तथैव भासते ब्रह्मा चिदाकाशाच्छरञ्जनम्। चिद्व्योम केवलमनन्तमनादिमध्यम्। ब्रह्मेति भाति निजचित्तवशात् स्वयम्भूः। आकारवानिव पुमानिव वस्तुतस्तु बन्ध्यातनूज इव तस्य तु नास्ति देहः। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये उत्पत्तिप्रकरणे आद्यसृष्टिकर्तृवर्णनं नाम द्वितीयः सर्गः। अथ तृतीयः सर्गः। श्रीराम उवाच।
एवमेव मनः शुद्धं पृथ्व्यादिरहितं त्वया। मनो ब्रह्मेति कथितं सत्यं पृथ्व्यादिवर्जितम्। तदत्र प्राक्तनी ब्रह्मन् स्मृतिः कस्मान्न कारणम्। यथा मम तथान्यस्य भूतानां चेति मे वद। श्रीवसिष्ठ उवाच। पूर्वदेहोऽस्ति यस्याद्य पूर्वकर्मसमन्वितः। तस्य स्मृतिः सम्भवति कारणं संसृतिस्थितेः। ब्राह्मणः प्राक्तनं कर्म यदा किञ्चिन्न विद्यते। प्राक्तनी संस्मृतिस्तस्य तदोदेति कुतः कथम्। तस्मादकारणं भाति वा स्वचित्तैककारणम्। स्वकारणादनन्यात्मा स्वयंभूः स्वयमात्मवान्। आतिवाहिक एवासौ देहोऽस्त्यस्य स्वयंभुवः। न त्वाधिभौतिको राम देहोऽजस्योपपद्यते। श्रीराम उवाच। आतिवाहिक एकोऽस्ति देहोऽन्यस्त्वाधिभौतिकः। सर्वासां भूतजातीनां ब्रह्मणोऽस्त्येक एव किम्। श्रीवसिष्ठ उवाच। सर्वेषामेव देहौ द्वौ भूतानां कारणात्मनाम्। अजस्य कारणाभावादेक एवातिबाहिकः। सर्वासां भूतजातीनामेकोऽजः कारणं परम्। अजस्य कारणं नास्ति तेनासावेकदेहवान्। नास्त्येव भौतिको देहः प्रथमस्य प्रजापतेः। आकाशात्मा च भात्येष आतिबाहिकदेहवान्। चित्तमात्रशरीरोऽसौ न पृथ्व्यादिक्रमात्मकः। आद्यः प्रजापतिर्व्योम वपुः प्रतनुते प्रजाः।
ताश्च चिद्व्योमरूपिण्यो विनान्यैः कारणान्तरैः। यद्यतस्तत्तदेवेति सर्वैरेवानुभूयते। निर्वाणमात्रं पुरुषः परो बोधः स एव च। चित्तमात्रं तदेवास्ते नायाति वसुधादिताम्। सर्वेषां भूतजातानां संसारव्यवहारिणां प्रथमोऽसौ प्रतिस्पन्दश्चित्तदेहः स्वतोदयः। अस्मात् पूर्वात् प्रतिस्पन्दादन्यतैतत्स्वरूपिणी। इयं प्रविश्रिता सृष्टिः स्पन्दसृष्टिरिवानिलात्। प्रतिभानाकृतेरस्मात् प्रतिभामात्ररूपधृक्। विभात्येवमयं सर्गः सत्यानुभववान् स्थितः। दृष्टान्तोऽत्रोऽभवत्स्वप्न पुरस्त्रीसुरतं यथा। असदप्यर्थसम्पत्त्या सत्यानुभवभासुरम्। अपृथ्व्यादिमयो भाति व्योमाकृतिरदेहकः। सदेह इव भूतेशः स्वात्मभूः पुरुषाकृतिः। संवित् सङ्कल्परूपत्वान्नोदेति समुदेति च। स्वायत्तत्वात् स्वभावस्य नोदेति न च शाम्यति। ब्रह्मा सङ्कल्पपुरुषः पृथ्व्यादिरहिताकृतिः। केवलं चित्तमात्रात्मा कारणं त्रिजगत्स्थितेः। सङ्कल्प एष कचति यथा नाम स्वयंभुवः। व्योमात्मैष तथा भाति भवत् सङ्कल्पशैलवत्। आतिवाहिकमेवान्तर्विस्मृत्या दृढरूपया। आधिभौतिकबोधेन मुधा भाति पिशाचवत्। इदं प्रथमतोद्योग सम्प्रबुद्धं महाचितेः। नोदेति शुद्धसंवित्वादातिबाहिक विस्मृतिः।
आधिभौतिकजातेन नास्योदेति पिशाचिका। असत्या मृगतृष्णेव मिथ्या जाड्यभ्रमप्रदा। मनोमात्रं यदा ब्रह्मा न पृथ्व्यादिमयात्मकः। मनोमात्रमतो विश्वं यद्यज्जातं तदेव हि। अजस्य सहकारिणि कारणानि न सन्ति यत्। तज्जस्यापि न सन्त्येव तानि तस्मात्तु कानिचित्। कारणात् कार्यवैचित्र्यं तेन नात्रास्ति किञ्चन। यादृशं कारणं शुद्धं कार्यतादृगिति स्थितम्। कार्यकारणता ह्यत्र न किञ्चिदुपपद्यते। यादृगेव परं ब्रह्म तादृगेव जगत्त्रयम्। मनस्तामिव यातेन ब्रह्मणा तन्यते जगत्। अनन्यादात्मनः शुद्धाद् द्रवत्वमिव वारिणः। मनसा तन्यते सर्वमसदेवेदमाततम्। यथा सङ्कल्पनगरं यथा गन्धर्वपत्तनम्। आधिभौतिकता नास्ति रज्ज्वामिव भुजङ्गता। ब्रह्मादयः प्रबुद्धास्तु कथं तिष्ठन्ति तत्र ते। आतिवाहिक एवास्ति न प्रबुद्धमतेः किल। आधिभौतिकदेहस्य वाचो वात्र कुतः कथम्। मनो नाम्नो मनुष्यस्य विरिञ्च्याकारधारिणः। मनोराज्यं जगदिति सत्यरूपमिव स्थितम्। मन एव विरिञ्चित्वं तद्धि सङ्कल्पनात्मकम्। स्ववपुः स्फारतां नीत्वा मनसेदं वितन्यते।
विरिञ्चो मनसो रूपं विरिञ्चस्य मनो वपुः। पृथ्व्यादिविद्यते नात्र तेन पृथ्व्यादिकल्पितम्। पद्माक्षे पद्मिनीवान्तर्मनो हृद्यस्ति दृश्यता। मनो दृश्यदृशौ भिन्ने न कदाचन केनचित्। यथा चात्र तव स्वप्नः सङ्कल्पश्चित्तराज्यधीः। स्वानुभूत्यैव दृष्टान्तस्तस्माद् हृद्यस्ति दृश्यभूः। तस्माच्चित्तविकल्पस्थ पिशाचो बालकं यथा। विनिहन्त्येवमेषान्तर्द्रष्टारं दृश्यरूपिका। यथाङ्कुरोऽन्तर्बीजस्य संस्थितो देशकालतः। करोति भासुरं देहं तनोत्येवं हि दृश्यधीः। सच्चेन्न शाम्यति कदाचन दृश्यदुःखम्। दृश्ये त्वशाम्यति न बोद्धरि केवलत्वम्। दृश्ये त्वसम्भवति बोद्धरि बोद्धृभावः। शाम्येत् स्थितोऽपि हि तदस्य विमोक्षमाहुः। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये उत्पत्तिप्रकरणे बन्धहेतुवर्णनं नाम तृतीयः सर्गः। अब इस उत्पत्ति प्रकरण के दूसरे और तीसरे सर्ग में ब्रह्मा की मनोरूपता और उसके संकल्पमय जगत की असत्ता तथा ज्ञाता के कैवल्य की ही मोक्ष रूपता का प्रतिपादन किया गया है। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे श्री राम, मन्वंतर का आरंभ होने पर जब संपूर्ण प्राणियों को अपना ग्रास बनाने वाली मृत्यु प्रजा का संहार करती हुई सबल हो उठी, तब उसने स्वयं ही ब्रह्मा जी पर आक्रमण करने का उद्योग आरंभ कर दिया। उस समय धर्मराज यम ने उसे शीघ्र ही इस प्रकार शिक्षा दी। हे मृत्यो, ब्रह्मा परम चिन्मय और व्योम स्वरूप है।
उनकी आकृति पृथ्वी आदि पाँच भूतों से रहित है। वे मनोमय और संकल्प रूप हैं। भला उन पर कैसे आक्रमण किया जा सकता है? जो चेतन आकाश के समान चमत्कार पूर्ण और चिन्मय आकाश के समान केवल अनुभव रूप है, वे ब्रह्मा चिन्मय आकाश ही हैं। उनमें कार्य कारण का भाव नहीं है। जैसे आकाश में इंद्रनीलमणि से बने हुए तथा औंधे रखे हुए महान कड़ाहे के जैसी आकृति, कड़ाहे का सा आकार पृथ्वी आदि से रहित प्रतीत होता है और जैसे संकल्प निर्मित पुरुष भी पृथ्वी आदि से रहित ही ज्ञात होता है, उसी प्रकार स्वयंभू ब्रह्मा भी पृथ्वी, जल आदि तत्वों से रहित ही केवल भाषित होते हैं। केवल अद्वितीय परमात्मा में न दृश्य है और न दृष्टा ही है। यह स्वयं चिन्मात्र स्वरूप ही है, तथापि स्वयंभू नाम से प्रकाशित होता है। आदि, मध्य और अंत से रहित चिदाकाश रूप अद्वितीय ब्रह्म ही अपने संकल्प के कारण स्वयंभू ब्रह्मा के नाम से पुरुष अथवा देहधारी जैसा भासित होता है। हे श्री राम, जिसका पूर्व जन्मों में उपार्जित कर्मों से युक्त पूर्व शरीर रहा है, उसी को इस जन्म में संसार की स्थिति की कारणभूत स्मृति का होना संभव है। जब ब्रह्मा का कोई प्राक्तन कर्म है ही नहीं, तब उन्हें पूर्व जन्म की स्मृति का उदय कहाँ से और कैसे होगा? इसलिए ब्रह्मा का शरीर पृथ्वी आदि कारणों से रहित है। ब्रह्मा अपने कारणभूत परब्रह्म परमात्मा से अभिन्न एवं स्वयं आत्मस्वरूप है। हे श्री राम, स्वयंभू ब्रह्मा का वह शरीर आतिवाहिक ही है, जो अजन्मा है, उसे आधिभौतिक शरीर की प्राप्ति हो ही नहीं सकती। श्री रामचंद्र जी ने पूछा, हे गुरुदेव, सभी प्राणियों के एक आतिवाहिक शरीर होता है और दूसरा आधिभौतिक, किंतु ब्रह्मा के केवल आतिवाहिक ही शरीर क्यों है, आधिभौतिक क्यों नहीं है?
श्री वशिष्ठ जी ने कहा, श्री राम, सभी भूत कारणात्मा हैं। पंचीकृत भूतों से उत्पन्न देह आदि से युक्त हैं। इसलिए उनके दो दो शरीर होते हैं। परंतु अजन्मा ब्रह्मा के लिए ऐसा कोई कारण नहीं है। इसलिए उनके एक ही आतिवाहिक शरीर ही है। एकमात्र अजन्मा ब्रह्मा ही सभी जाति के प्राणियों के परम कारण है। उसका दूसरा कोई कारण नहीं है। इसलिए भी उनके एक ही शरीर है। संकल्प रूप ही उनका शरीर है। पृथ्वी आदि भूतों के क्रमशः सम्मिश्रण से उनके शरीर का निर्माण नहीं हुआ है। वे चिदाकाश स्वरूप आदि प्रजापति ब्रह्मा ही विविध जीवों की सृष्टि करके उनका विस्तार करते हैं। वे जीव ब्रह्मा के संकल्प के सिवाय अन्य कारणों से उत्पन्न नहीं हुए हैं। अतः वे भी चिदाकाश स्वरूप ही हैं। जिस उपादान से जिसकी उत्पत्ति होती है, वह तद्रूप ही होता है। जैसे मृत्तिका से निर्मित हुआ घट मृत्तिका रूप ही है। मृत्तिका से अलग उसका कोई अस्तित्व नहीं है। स्वर्ण के कटक कुंडल आदि दृष्टांतों के द्वारा इस बात का सभी को अनुभव होता है। संसार में व्यवहार करने वाले समस्त प्राणियों में ब्रह्मा ही सबसे प्रथम चेष्टाशील चेतन भूत हैं। अंतःकरण ही उनका स्वरूप है। इसीलिए ब्रह्मा जी के चार मुख हैं, मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार। और इन चारों का जो सार है, उसका नाम है अंतःकरण, उसी का नाम है ब्रह्मा जी। उनके केवल आतिवाहिक शरीर है। अर्ची आदि मार्ग के द्वारा लोकांतर में पहुँचना अतिवहन कहलाता है। इस अतिवहन कर्म में कुशल अत्यंत सूक्ष्म शरीर को आतिवाहिक शरीर कहते हैं। उन्हीं ब्रह्मा जी के संकल्पात्मक शरीर से अहंकार का उदय होता है। जैसे वायु से हिलना चलना आदि चेष्टाएँ प्रकट होती हैं, उसी प्रकार उन प्रथम प्रतिस्पंद पहले प्रकट हुए चेष्टाशील चेतनभूत ब्रह्मा से अभिन्न रूप वाली यह सृष्टि प्रकट हुई और फैली है। प्रतिभास ही जिसकी आकृति है, उन ब्रह्मा से उत्पन्न होने के कारण यह दृश्यमान सृष्टि भी प्रतिभास रूप ही है।
अथवा प्रतिभास मात्र ही है। फिर भी लोगों की दृष्टि में यह सत्य सी प्रतीत होती है। इस विषय में दृष्टांत है, स्वप्न में दिखने वाले, स्वप्नांतर में प्राप्त होने वाला स्त्री का समागम। जैसे स्वप्न में स्त्री समागम का स्वप्न देखा जाए तो उससे भी वीर्यपात होता है। उसी प्रकार व्यवहार और प्रयोजन की सिद्धि की दृष्टि से असत वस्तु भी सत्य वस्तु के समान व्यवहार का प्रकाश करती है। तात्पर्य यह कि स्वप्न में स्त्री का समागम जागृत काल में सर्वथा असत्य सिद्ध होता है तो भी उससे सत्य के समान कार्य होता देखा जाता है। इसी प्रकार प्रतिभास मात्र शरीर वाले ब्रह्मा से उत्पन्न यह सृष्टि भी यद्यपि प्रतिभास रूपा ही है, तथापि सत्य के समान प्रयोजन को सिद्ध करती है। जिनका शरीर पृथ्वी आदि तत्वों से नहीं बना है, जो चिदाकाश स्वरूप और निराकार हैं, वे संपूर्ण भूतों के अधिपति स्वयंभू ब्रह्मा सशरीर पुरुष की भांति प्रतीत होते हैं। पृथ्वी आदि तत्वों से शून्य आकार वाले संकल्प पुरुष ब्रह्मा का शरीर केवल चित्त मात्र है। वे ही तीनों लोकों की स्थिति के कारण है। स्वयंभू ब्रह्मा का यह संकल्प प्राणियों के कर्मों के अनुसार जिस जिस प्रकार से विकास को प्राप्त होता है, चिदाकाश स्वरूप आत्मा उसी प्रकार से प्रतीत होता है। ब्रह्मा मनोमय ही हैं, पृथ्वी आदि के द्वारा निर्मित नहीं है। इसलिए उनसे उत्पन्न हुआ यह विश्व भी मनोमय ही है, क्योंकि जो जिससे उत्पन्न होता है, वह तद्रूप ही होता है। जैसे सोने का बना हुआ कटक कुंडल आदि सुवर्ण रूप ही होता है। अजन्मा ब्रह्मा के कोई सहकारी कारण नहीं है। सुतराम उनसे उत्पन्न हुए जगत के भी कोई सहकारी कारण नहीं है। अतः यहाँ कारण से कार्य में कोई विचित्रता या विलक्षणता नहीं है। इसलिए जैसे कारण शुद्ध है, वैसे कार्य भी शुद्ध ब्रह्म ही है।
यह सिद्धांत स्थिर हुआ। इस जगत के विषय में कार्य कारण भाव की किंचन मात्र भी संगति नहीं है। जैसा परब्रह्म है, वैसे ही तीनों लोक हैं। जल द्रवत्व से अभिन्न ही है। उस अभिन्न रूप जल से जिस तरह द्रवत्व का विस्तार होता है, उसी प्रकार मनोरूपता को प्राप्त हुए ब्रह्मा अपने शुद्ध आत्मस्वरूप से ही जगत का विस्तार करते हैं। वह जगत उनके विशुद्ध आत्मस्वरूप से भिन्न नहीं है। जैसे ज्ञानियों की दृष्टि में रस्सी में सर्प भाव नहीं है, उसी प्रकार जगत में आधिभौतिकता जड़ता नहीं है। फिर वे प्रबुद्ध ब्रह्मा आदि आधिभौतिक देह में कैसे रह सकते हैं? मन ही ब्रह्मा के स्वरूप को प्राप्त हुआ है। वह मन संकल्प रूप है। मन अपने ही स्वरूप को विकसित करके इस जगत का निर्माण एवं विस्तार करता है। मन का रूप ब्रह्मा है और ब्रह्मा का रूप मन है। इसमें पृथ्वी आदि का प्रवेश नहीं है। मन ने ही परमात्मा में पृथ्वी आदि की कल्पना की है। जैसे कमलगट्टे के अंदर कमलिनी भाभी कमल का नाल विद्यमान रहता है, उसी प्रकार मन के भीतर संपूर्ण दृश्य वर्ग स्थित है। मन, दृश्य वर्ग और इन दोनों का दृष्टा इनका कभी किसी ने विवेक ही नहीं किया। जब तक दृष्टा और दृश्य का विवेक नहीं किया जाएगा, तब तक अज्ञान का उच्छेद होने से मन में दृश्य वर्ग की प्रतीति होती ही रहेगी। यदि दृश्य रूप दुख सत हो तो उसकी कभी शांति नहीं हो सकती। और दृश्य की शांति न होने पर ज्ञाता में कैवल्य मोक्ष की सिद्धि नहीं हो सकती। दृश्य का अभाव हो जाने पर ज्ञाता में ज्ञातृभाव स्थित हो तो भी वह शांत या निवृत्त हो जाता है।
वही ज्ञाता का कैवल्य ही उसका मोक्ष कहा गया है। इस सर्ग में आकाशज ब्राह्मण की कहानी कही गई है। आकाशज से यहाँ पर लिंग समष्टि आत्मा जो हिरण्यगर्भ है, उसी का ग्रहण है। आकाश रूप ब्रह्म से उत्पन्न होने के कारण उसका नाम आकाशज है। ब्रह्मसूत्र में भी सूत्र है ना? आकाशस्थल लिंगात जो ब्रह्म के लक्षण हैं, वे आकाश में भी घटित होते हैं। ब्रह्म के लिंग आकाश में भी दृश्य होते हैं, इसलिए आकाश भी ब्रह्म ही है। अज्ञानी भौतिक देहात्मा ही मृत्यु का भक्ष्य है। तत्ववित्त जो आकाशज, आकाश से उत्पन्न के समान वह चिन्मात्र आत्मा है, वह मृत्यु का विषय नहीं बन सकता। इस विषय का वर्णन इस सर्ग में किया गया है। इसमें वशिष्ठ जी ने बड़ी ही आलंकारिक साहित्यिक भाषा में इस आकाशज के आख्यान को कहा। वशिष्ठ जी बोले, है श्री राम जी, कर्णों के भूषण, इस आकाशज के आख्यान को आप सुनिए, जिसके सुनने से उत्पत्ति प्रकरण का बोध होता है। आकाशज नाम वाला परम धार्मिक ध्यान में तत्पर, में जो आत्मा है उसी का नाम आकाशज है। ऐसा एक ब्राह्मण प्रजाओं के हित में निरत जो हिरण्यगर्भ है, उनके बहुत काल तक जीने पर मृत्यु ने विचारा कि मैं अक्षय रूप सब जीवों का भक्षण करता हूँ। इस आकाशज ब्राह्मण को क्यों नहीं भक्षण करता? इसके विषय में मेरी शक्ति कुंठित हो जाती है। जैसे पाषाण के ऊपर तलवार की धार कुंठित हो जाती है, मैं इस आकाशज ब्राह्मण का भक्षण क्यों नहीं कर पाती? ऐसा विचार करके उसको मारने के लिए मेरु पर्वत के मध्य में प्रसिद्ध सत्यलोक नाम वाले उसके नगर में मृत्यु गया। जिस नगर में उद्यम में समर्थ कोई भी व्यक्ति अपने कर्मों को नहीं त्यागता। उसके अनंतर मृत्यु जब उनके स्थान में प्रवेश करने लगा, उतने में ही कल्पांत के अग्नि के समान अग्नि समाधि के भंग के निरोध के लिए ऊँची भीत के समान ब्रह्मा जी से संकल्पित अग्नि इस मृत्यु को जलाने लगा। अग्नि ज्वाला की बड़ी भारी माला को विदीर्ण करके अग्नि स्थान के भीतर गया और ब्राह्मण को देख करके प्रयत्न से हाथ से उसको पकड़ना चाहा। उस ब्राह्मण के सम्मुख अग्नि न देख सका। बलवान होने पर भी सैकड़ों हाथों से संकल्प के पुरुष के समान उसको स्पर्श करने में समर्थ नहीं हो सका। इसके अनंतर संशय के छेदन करने वाले जो यम हैं, उनके निकट मृत्यु ने आकर के पूछा कि इस आकाशज ब्राह्मण को मैं क्यों नहीं भक्षण कर सकता? तो यम जी बोले, हे मृत्यु, तुम अकेले सहाय रहित किसी के मारने में समर्थ नहीं हो। मारण करने योग्य जो प्राणी हैं, उसके कर्म मारण करने में समर्थ हैं। इसके सिवाय और कुछ भी तुम्हारी अशक्ति का कारण नहीं है। इसलिए जिसको आप मारना चाहते हैं, इस मारण करने योग्य इस ब्राह्मण के कर्मों को यत्न से तुम खोजो। उन कर्मों की सहायता से तुम इसका भक्षण कर सकोगे। इसके अनंतर मृत्यु ने सभी मंडलों में, सभी जिलाओं में, सभी देश, देशांतरों में, दिगंतों में, तडागों में, नदियों में, दिशाओं में, वन में, जंगलों में, पर्वतों के समूहों पर, समुद्र के तटों पर और दूसरे द्वीपों में, अरण्यों में, नगरों में, पुरों में, ग्रामों में, संपूर्ण राज्यों में तथा भयंकर अन्य देशों में उस ब्राह्मण के कर्मों का अन्वेषण, खोज करने में आदर युक्त होकर के भ्रमण करने लगा। किस देश अथवा किस काल में कैसे कर्म किया, इस बात का उसने ध्यान किया। इस प्रकार उद्योग में तत्पर मृत्यु ने संपूर्ण भूमंडल में भ्रमण किया, परंतु बंध्या के पुत्र को अथवा संकल्प के पर्वत को संकल्प करने वाले से अन्य जैसे नहीं पाया जाता, ऐसे ही आकाशज ब्राह्मण के कर्मों को कहीं भी वो नहीं प्राप्त कर सका। इसके अनंतर संपूर्ण अर्थों के जानने वाले जो यम हैं, उनसे मृत्यु ने आके पूछा, क्योंकि संदेह होने पर भृत्यों के सेवकों के शरण स्वामी मालिक ही होते हैं। मृत्यु ने आकर पूछा, हे प्रभु, आकाशज ब्राह्मण के कर्म कहाँ पर हैं, सो बताइए। इसके अनंतर धर्मराज दीर्घ काल तक विचार करके यह बात बोले, हे मृत्यु, इस आकाशज ब्राह्मण के प्रारब्धाधिकारी फलों के आरंभ से ही विनाश होने से, संचित कर्मों का ज्ञान से बाद होने से और आगामी कर्मों के बीज के अभाव से ही अभाव होने से कोई भी कर्म नहीं है। यह आकाशज केवल आकाश ब्रह्म से ही उत्पन्न हुआ है। जो केवल आकाश से उत्पन्न होता है, वह आकाश के समान ही निर्मल होता है। जैसे आकाश में धुआँ, जल, धूलि आदि का स्पर्श नहीं होता, सदा निर्मल रहता है, वैसे ही इसका अंतराकाश अविद्या, काम, कर्म, वासना आदि से असंस्पृष्ट ही रहा है। इसलिए इस आकाशज ब्राह्मण के राग, अभिमान आदि अथवा मृत्यु के मारने के सहायक जो कर्म हैं, इस जन्म में इसने ऐसे कोई कर्म नहीं किए हैं। अनुत्पन्न आकार वाले बंध्यापुत्र के समान इस आकाशज ब्राह्मण का पूर्व जन्म के कर्मों के साथ कुछ भी संबंध नहीं है। कारणों के अभाव से यह आकाश रूप ही है। जैसे आकाश में महावृक्ष नहीं है, ऐसे ही इसके पूर्व कर्म भी नहीं है। पूर्व जन्म के कर्मों के अभाव से इस आकाशज ब्राह्मण का चित्त वासना के वशीभूत नहीं है और इस जन्म में मृत्यु के भक्षण योग्य कोई भी कर्म इन्होंने संचित नहीं किया है। इस प्रकार आकाश रूप यह आकाशज ब्राह्मण महान आकाश स्वरूप अपने कारण में नित्य ब्रह्म स्वरूप में ही स्थित है। इसके अन्य कोई भी कारण नहीं है। पूर्व जन्म के इनके कर्म हैं ही नहीं और इस जन्म में यह कुछ कर्म करते नहीं, इसलिए यह विज्ञान मात्र आकाश रूप ही है।
जब प्राणों की गति और क्रिया शक्ति इनकी जो लक्षित होती है, वह हम लोगों को अविद्या से दिखाई पड़ती है। इनको उन प्राण आदि के व्यापार में सत्यता बुद्धि नहीं है। चित्त रूपी स्तंभ चित्त रूपी खंबे में चित्त रूपिणी प्रतिमा अपने रूप चित्त विलक्षण भावना करती हुई स्थित है। अर्थात इनका रूप केवल भावना मात्र है, वास्तविक नहीं है। परम पद आत्मरूप से उत्पन्न, आत्मरूप यह आकाशज ब्राह्मण ऐसे स्थित है जैसे दुग्ध में द्रवत्व, जल में द्रवत्व अथवा आकाश में शून्यत्व, जैसे वायु में स्पंद, वैसे ही परम पद में यह आकाशज है। इस जन्म के और संचित कर्म इनके कुछ भी नहीं है और ना इनके पूर्व जन्म के ही कर्म है। इससे ये संसार के वश में नहीं है। सहकारी कारणों के अभाव से जो उत्पन्न होता है, वह अपने कारण से भिन्न नहीं होता। यह वार्ता अनुभूत है। इसलिए कारणों के अभाव से ये स्वयंभू हैं। जब इन स्वयंभू ने न तो पूर्व जन्म में कर्म किया और न इस जन्म में, तब भला मृत्यु तुम्हें कहो कि इसके ऊपर कैसे आक्रमण कर सकते हो। जो जीव यह निश्चय करता है कि पृथ्वी आदि का संघात जो देह है वही मैं हूँ, वह मूढ़ पार्थिव ही हो जाता है। और उसके विषय में जब ब्रह्मा जी की बुद्धि से मृत्यु की कल्पना करते हैं, तभी तुम मृत्यु उसको ग्रहण कर सकते हो। पृथ्वी आदि की भावना के अभाव से यह ब्राह्मण रूपवान नहीं है। इसलिए जैसे दृढ़ रज्जु में आकाश का ग्रहण नहीं हो सकता, ऐसे ही इसका भी ग्रहण नहीं हो सकता। यह सब सुनकर यमराज से मृत्यु बोले, हे भगवान, निर्विकार शून्य से विकार रूप की उत्पत्ति कैसे हुई?
और अजन्मा का जन्म भी कैसे हुआ? और पृथ्वी आदि कैसे हैं और नहीं भी हैं? यह विषय आप हमें समझा कर कहिए। यम जी बोले, यह द्विज केवल ज्ञान मात्र रूप से जैसा है, वैसा ही स्थित है, क्योंकि यह कभी उत्पन्न नहीं हुआ और इसकी सत्ता का अभाव भी कदाचित नहीं है। तात्पर्य यह है कि आकाश शब्द से परमात्मा का ग्रहण है। पृथ्वी आदि की असत्ता शून्य अभिप्राय से नहीं कही गई, किंतु कार्य की सत्ता कारण की सत्ता से पृथक नहीं है और इसी प्रकार अज का जन्म भी नहीं है। विवर्तवाद के अभिप्राय से यह सब कहा गया है, न कि परिणामवाद के अभिप्राय से। महाप्रलय के समय में शांत, अजर, अनंतात्मा, शून्य, नित्य उदित, सदोदित, सूक्ष्म और उपाधि रहित केवल परब्रह्म ही रह जाता है। इसके अनंतर सृष्टि के आरंभ काल में वासना और अदृष्ट से संचित जीव की अविद्या के कारण से और इस आत्मा का ज्ञान मात्र स्वभाव होने से इसके सम्मुख विषय रूप से पर्वत के समान अनिवार्य विराट रूप अथवा चतुर्मुख देह अहम इस अभिलाषा के योग्य और स्थूल से जो रूप किंचित स्फुरित होता है, उस समय हम लोग उसी अविद्या के कारण से अकस्मात स्वप्न के समान भ्रांत मिथ्याभूत आकार इस ब्रह्म को देखते हैं। उसी चतुर्मुख आकार से सृष्टि की आदि में यह ब्राह्मण आकाश के उदर में निर्विकल्प चिदाकाश रूप से स्थित है। अर्थात अन्य की दृष्टि से अध्यस्त देह आदि से इनके निर्विकल्पता आदि व्यवहार की क्षति नहीं है। इनके शरीर, कर्म, कर्तृत्व और वासना यह कोई भी नहीं है। इसलिए यह शुद्ध चिदाकाश विज्ञान घन सर्वव्यापक हैं। केवल आकाश, भाव और तेज रूप यह ब्रह्म है।
इसका पूर्व जन्म का वासना जाल कुछ भी नहीं है। बाह्य मुख चित्त की प्रवृत्ति के शांत होने पर ऐसा प्रातिभाषिक रूप भी यह नहीं देख पड़ता। इसलिए जैसा चिदाकाश है, वैसा ही अधिष्ठान तत्व के परिचय से, विषय का बाध होने से चित्त प्रवृत्तियाँ भी चिदाकाश रूप से रहती हैं। जहाँ पर चित्त की प्रवृत्तियों का भी संभव नहीं है, वहाँ पर पृथ्वी आदि का संभव कैसा और किस प्रकार हो सकता है? इसलिए है मृत्यु, तुम इस आकाशज ब्राह्मण के ऊपर आक्रमण करने में परिश्रम न करो, क्योंकि आकाश को ग्रहण करने को कोई भी कभी भी समर्थ नहीं होता। इस बात को सुन के आश्चर्य से युक्त मृत्यु अपने स्थान को गया। रघुवंश का एक श्लोक स्मरण में आता है, अलम महीपाल तव श्रमेण प्रयुक्तमप्यस्त्रमितो वृथा स्यात्। न पादपोन्मूलनशक्तिरङ्घः शिलोच्चये मूर्छति मारुतस्य। खैर, श्री राम जी बोले, आकाशज इस नामांतर से प्रपितामह स्वयंभू अज एकात्मा और जीव समष्टि रूप इत्यादि नाम वाले ब्रह्म ही को आपने प्रतिपादन किया। तथा जगत मिथ्यात्व भी इस आकाशज के आख्यान से आपने सिद्ध किया। यह वार्ता इस आख्यान से मेरी बुद्धि में आती है। श्री वशिष्ठ जी बोले, हे श्री राम जी, मैंने इस प्रकार ब्रह्म ही आपसे कहा। प्रथम सत्ययुग में मृत्यु ने यम से यह संवाद किया था। मन्वंतर के संधिकाल में सर्वभक्षी मृत्यु जब सब प्रजाओं का प्राण हरण कर रहा था, उस समय आकाशज के ऊपर आक्रमण करने का स्वयं कर्मादि की सहायता के बिना आक्रमण करने का आरंभ किया। जिस जिस समय मृत्यु ने आकाशज ब्राह्मण ब्रह्मा के ऊपर आक्रमण किया, उस उस समय धर्मराज यम ने उसको शीघ्र शिक्षा, तुम्हारा पराक्रम इनके ऊपर नहीं चल सकता, इस बात की शिक्षा दिया।
और प्रत्येक सृष्टि में मृत्यु इस कार्य को इसलिए करता है कि जो कार्य जो नित्य किया करता है, उसको उस कार्य करने का व्यसन हो जाता है। पर आकाश रूप शरीर वाले ब्रह्मा के ऊपर भला मृत्यु कैसे आक्रमण कर सकता है? क्योंकि पृथ्वी आदि की आकृति से रहित मन के संकल्प मात्र से इनका शरीर है, जो चिदाकाश का चमत्कार है और आकार का केवल अनुभव मात्र है, वह तो सच्चित आकाश मात्र ही है, वह कार्य कारण दोनों से रहित है। आकाश में जैसे संकल्प का पुरुष स्फुरित आकार वाला अथवा नीचे मुख वाला इंद्र नीलमणि के समान महाकटाह, एक बहुत बड़ा कड़ाहा के आकार वाला, पृथ्वी आदि से रहित भी आकाश का भान होता है। वैसा ही पृथ्वी आदि से रहित ब्रह्म का शरीर भी भासता है। संकल्प तथा स्वप्न में, निर्मल आकाश में पृथ्वी आदि के न रहने पर मोतियों की पंक्ति जैसे भासती है, ऐसे ही स्वयंभू भासते हैं। केवल परमात्मा में न दृश्य है, न दृष्टा है। स्वयं चिन्मात्र होने पर भी यह परमात्मा स्वयं ऐसा भासता है। ब्रह्म का संकल्प मात्र और मन रूप ही ब्रह्मा कहलाता है। संकल्प से आकाश में जैसा पुरुष भासता है, वैसा ही ये ब्रह्मा है, न कि ये पृथ्वी आदि से बना हुआ। जैसे चित्रकार के अंतःकरण में देह रहित प्रतिमा संकल्प से ही भासती है, वैसे ही चिदाकाश का स्वच्छ प्रतिबिंब ग्राहक मन ही ब्रह्मा के शरीराकार से भासता है। आदि अंत मध्य रहित चिदाकाश ही अपने मन के संकल्प के वश से आकारवान के सदृश ब्रह्मा स्वयंभू पुमान इत्यादि नामों से भान होता है। यथार्थ में बंध्या पुत्र के समान ब्रह्मा के देह नहीं है।
इस प्रकार वासिष्ठ महारामायण के देवदूत के द्वारा बताए गए मोक्षोपाय के उत्पत्ति प्रकरण में ये दूसरा सर्ग पूरा हुआ। अब तीसरे सर्ग में परमात्मा का मनोमात्र स्वरूप ये ब्रह्मा है और उसका संकल्पमय ये जगत है। इसलिए यह संपूर्ण ब्रह्मांड मनोराज्य के सदृश असत है। इस विषय का वर्णन इस तीसरे सर्ग में किया जाता है। श्री राम जी बोले, पृथ्वी आदि से रहित शुद्ध रूप ब्रह्म का मन वही ब्रह्मा है। यह वार्ता ऐसे ही प्रसिद्ध है और यदि पृथ्वी आदि से वर्जित सत्य मन ही ब्रह्मा है, यह आपने कहा तो हे ब्रह्मन, मन वासना जाल रूप होने से जैसे मेरी आपकी तथा और प्राणियों के पूर्व जन्म की स्मृति इस जन्म का कारण है, ऐसे ही ब्रह्मा के इस शरीर में पूर्व जन्म के शरीर और त्याग काल की स्मृति क्यों कारण नहीं है? यह वार्ता आप कृपा करके समझा के मुझे कहिए। श्री वशिष्ठ जी बोले, पूर्व जन्म के कर्मों से संयुक्त पूर्व जन्म का शरीर, जिसको लिंग शरीर कहते हैं, जिसका इस जन्म में है, उसी को संसार में स्थिति के लिए पूर्व जन्म की स्मृति कारण है। तत्व दृष्टि से जब ब्रह्म का पूर्व जन्म का कर्म कुछ है ही नहीं तो उनकी पूर्व जन्म की स्मृति कैसे उदय हो सकती है? इसलिए कारण रहित अथवा केवल अपना देह दृष्टा का चित्तवान कारण ब्रह्मा का शरीर केवल भान होता है। अतएव स्वयंभू अपने कारण से अभिन्न आत्मा वाले हैं। हे राम जी, स्वयंभू ब्रह्मा का यह आतिवाहिक अर्थात अर्ची धूमादि मार्ग से लोकांतर में प्राप्त करने में समर्थ हम लोगों के लिंग शरीर के समान शरीर है। आदि भौतिक स्थूल भूतों से उत्पन्न ब्रह्मा का शरीर युक्त नहीं हो सकता।
तब श्री राम जी बोले कि हे ब्रह्मन, संपूर्ण प्राणी मात्र का एक आतिवाहिक, एक लिंग शरीर अथवा सूक्ष्म शरीर होता है और दूसरा शरीर होता है आदि भौतिक स्थूल शरीर। तो जैसे हम सबके स्थूल शरीर और सूक्ष्म शरीर ये दो शरीर होते हैं और आप कहते हैं कि ब्रह्मा के केवल आतिवाहिक यानी कि सूक्ष्म शरीर ही होता है, स्थूल शरीर, भौतिक शरीर नहीं होता। तो वशिष्ठ जी बोले कि पंचीकृत भूत कारण से उत्पन्न संपूर्ण प्राणियों के आतिवाहिक तथा आधिभौतिक सूक्ष्म और स्थूल ये दोनों शरीर होते हैं। परंतु ब्रह्मा का कारण न होने से उनका केवल आतिवाहिक सूक्ष्म शरीर ही होता है। संपूर्ण जाति के प्राणियों का परम कारण केवल एक अज ब्रह्मा ही है और अज का कारण कोई भी नहीं, इसलिए इनके केवल एक सूक्ष्म शरीर ही है। सबसे प्रथम प्रजापति का भौतिक देह नहीं है, केवल चिदाकाश रूप एक आतिवाहिक सूक्ष्म शरीर वाला यह ब्रह्मा प्रकाश कर रहा है। इनके शरीर की रचना केवल चित्त मात्र से है, न कि पृथ्वी आदि से। सबके आदिभूत आकाश शरीर वाले प्रजापति ब्रह्मा प्रजा का विस्तार करते हैं। वे संपूर्ण प्रजा ब्रह्मा के संकल्प के अतिरिक्त कोई कारणांतर न होने से केवल चिदाकाश रूप ही है, क्योंकि जो जिस उपादान कारण से उत्पन्न होता है, जैसे सुवर्ण कटक कुंडल आदि, वह उसका ही रूप होता है। इस विषय का अनुभव सबको है। इस संपूर्ण ब्रह्मांड मात्र की ब्रह्मरूपता इस प्रकार सिद्ध हुई। चित्त मात्र उपाधि से उत्पन्न, चित्त की भ्रांति से चित्त मात्र होने पर भी यथार्थ में पुरुष केवल निर्वाण मात्र, केवल चिदाकाश रूप अथवा परम बोध रूप ही है। वह पृथ्वी आदि के स्वरूप को कदापि प्राप्त नहीं हो सकता। संसार में व्यवहार करने वाले सब प्राणी मात्र का यह चित्तमात्र देह वाला अहम भाव का उदय प्रथम प्रतिस्पंद है। इस प्रथम प्रतिस्पंद उत्पत्ति अथवा गति से उत्पन्न विस्तृत यह सृष्टि इस अपने उपादान कारण से ऐसे ही अभिन्न रूप है, जैसे वायु के प्रतिस्पंद से उत्पन्न दूसरे वायु की सृष्टि। इस प्रातिभासिक आकार वाले ब्रह्मा से उत्पन्न यह संपूर्ण जगत प्रातिभासिक रूप ही है। यथार्थ में सत्यबोध स्वरूप ही है। इसमें दृष्टांत यह है कि जैसे एक स्वप्न में दूसरा स्वप्न, उसमें स्त्री का सूरत, उसमें स्थूल पदार्थ की संपत्ति न होने से भी व्यावहारिक प्रयोजन सिद्धि से प्रकाशमान होता है, ऐसा ही यह संसार है। इससे यह सिद्ध हुआ कि पृथ्वी आदि से शून्य आकाश मात्र शरीर वाले देह रहित भी सब प्राणियों के स्वामी स्वात्मभू ब्रह्मा देह सहित पुरुष के आकार के समान भासमान हो रहे हैं। केवल ज्ञान और संकल्प मात्र होने से परमार्थ दृष्टि से इनका शरीर नहीं उदय होता और भ्रांति से उदय होता है। जगत की सत्ता के समान अविद्या के अधीन न होने से और अपने चितमात्र स्वभाव से स्थित होने से न तो यह उदय होता है और न शांत होता है। ब्रह्मा पृथ्वी आदि के आकार से रहित संकल्प के पुरुष केवल चित्त मात्र स्वरूप वाले तीनों लोकों की स्थिति के कारण हैं। जैसे प्राणियों के कर्मों के अनुरोध से जिस जिस प्रकार से ब्रह्मा का संकल्प विकसित होता है, वैसा ही आकाशात्मा यह संसार आपके संकल्प के पर्वत के समान भासमान होता है। स्वरूप तथा आतिवाहिक दृढ़ रूप विस्मृति से और आदि भौतिक के बोध से मिथ्या पिशाच के तुल्य सबका स्थूल शरीर भान हो रहा है।
और यह ब्रह्मा का शरीर महाचिति अर्थात माया शवलित ब्रह्म की प्रथमता अर्थात संपूर्ण स्थूल प्रपंच की अपेक्षा से कारणीभूत सूक्ष्म रूपता है। उस प्रथम रूपता में सत्य संकल्प से वह अज्ञान के आच्छादन से रहित वैसा ही प्रत्यक्ष संपूर्ण बुद्ध रूप है, क्योंकि शुद्ध संबित होने के कारण उसमें आतिवाहिक की विस्मृति उदय नहीं होती। आदि भौतिक के समूह से असत्य मृग तृष्णा के समान मिथ्या जड़ता और भ्रम देने वाली पिशाचिका इस ब्रह्मा को उदय नहीं होती। परमात्मा का मनोमात्र ही यह ब्रह्मा है। पृथ्वी आदि से युक्त नहीं है। इसलिए ब्रह्मा का संकल्प मात्र होने से यह संपूर्ण विश्व मनोमात्र है, क्योंकि जो जिस उपादान कारण से उत्पन्न होता है, वह उसी उपादान स्वरूप होता है। अज ब्रह्मा के कोई सहकारी कारण नहीं है। इस कारण से ब्रह्मा से उत्पन्न जगत के भी कोई सहकारी कारण नहीं है। इससे जगत मनोमात्र, मन ब्रह्मा मात्र और ब्रह्मा अद्वैत ब्रह्म मात्र है, यह सिद्ध हुआ। इस हेतु से, इस कारण से कार्य की विचित्रता यहाँ पर कुछ भी नहीं है। जैसा शुद्ध ब्रह्मरूप कारण है, वैसा ही कार्य ब्रह्मरूप जगत है, यही सिद्धांत है। यहाँ पर कार्य कारणता किंचित भी उपपन्न युक्त नहीं हो सकती। जैसा शुद्ध ब्रह्म है, वैसा ही तीनों जगत है। ब्रह्म के मन रूप में प्राप्त ब्रह्मा जगत का विस्तार करता है। इस हेतु से जगत ब्रह्म से ऐसे ही अभिन्न रूप है जैसे जल से द्रवत्व। मन से इस संपूर्ण जगत का विस्तार होता है, इसलिए यह संकल्प नगर अथवा गंधर्व नगर के समान मिथ्याभूत ही है।
जैसे रज्जु में सर्प नहीं है, ऐसे ही तत्वज्ञानियों की दृष्टि में देह आदि में आदि भौतिकता नहीं है। और अधिष्ठान सत्ता के अतिरिक्त प्रबुद्ध ज्ञानी ब्रह्मा आदि भला उसमें कैसे रह सकते हैं? ज्ञानी की दृष्टि में ब्रह्म के अतिरिक्त आतिवाहिक सूक्ष्म शरीर भी नहीं है। तो यहाँ पर आदि भौतिक शरीर होने की तो भला कौन सी कथा है? मनुष्य का मन ही ब्रह्मा का आकार धारण किए हुए है। इसलिए सत्य रूप से यह जगत मनोराज्य ही है। यह यथार्थ है। मन ही बिरिंच रूप सबका सृष्टा है और वह भी संकल्प रूप अपने शरीर को विशाल बना के इस जगत का मन से विस्तार करता है। बिरिंची मन का रूप है और बिरिंची का शरीर मन है। इसलिए इस मन में पृथ्वी आदि नहीं है। इसी हेतु से पृथ्वी आदि सब आत्मा में कल्पित हैं। पद्माक्ष के भीतर जैसे पद्मिनी रहती है, कमल के बीज में जैसे कमलनी का अंकुर रहता है, ऐसे ही मन के भीतर यह दृश्य समूह है। मन और दृश्य की साक्षी रूपता इन दोनों को कभी किसी ने भिन्न रूप से विवेचन नहीं किया है। जिस प्रकार तुम्हारा स्वप्न और संकल्प तथा चित्त ही राज्याकार की बुद्धि है, यह अपना अनुभव ही यहाँ पर दृष्टांत है। इस हेतु से मन में ही दृश्य पदार्थ की भूमि है। इस हेतु से जैसे चित्त के विकल्प में स्थित पिशाच बालक को मार लेता है, ऐसे ही दृष्टा के मन में स्थित यह दृश्य रूपिणी पिशाचिका उसको मारती है। जिस प्रकार बीज के भीतर संस्थित अंकुर देश और काल को प्राप्त करके प्रकाशमान हो जाते हैं, अपने शरीर का विस्तार करते हैं, इस प्रकार दृष्टा के चित्त में स्थित यह दृश्य बुद्धि देश काल प्राप्त करके अपना स्वरूप प्रकट करते हैं।
यदि वह दृश्य सत्य हो तो दृश्य का दुख कदाचित भी शांत नहीं हो सकता। और दृश्य के शांत न होने से बोद्धा में केवली भाव कभी प्राप्त नहीं हो सकता। और दृश्य के मिथ्या सिद्ध होने पर इस रूप से दृश्य के स्थित रहने पर भी बोद्धा में बोध्री भाव शांत हो जाता है। यही इस जीव की मोक्ष दशा कहलाती है। इस प्रकार वासिष्ठ महारामायण के देवदूत के द्वारा बताए गए मोक्षोपाय के उत्पत्ति प्रकरण में बंधन के हेतु का निरूपण करने वाला ये तीसरा सर्ग समाप्त हुआ। ओम नमः शिवाय।